मेरे दिल अजीज छात्र छात्राओं, आप सबको ढेर सारा प्यार, ढेर सारा स्नेह, ढेर सारा आशीर्वाद। आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं कि इस चैनल से आपके हिंदी विषय का कंप्लीट कोर्स तैयार करवाया जा रहा है दोबारा, क्योंकि इसके पहले तो सारा का सारा कोर्स अपलोड है, पूरा का पूरा कोर्स का वीडियो अपलोड है। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट से आप देख भी चुके होंगे या चाहे देख रहे होंगे या चाहे फिर देख लीजिएगा। लेकिन इस समय मैं उस वीडियो को अपलोड कर रहा हूं जो कोविड नाइन्टीन के कारण 30% कोर्स कट गया है, जो 70% कोर्स बचा हुआ है, केवल वही वीडियो अपलोड कर रहा हूं। ठीक है। तो और दूसरी बात कि जो चैप्टर लंबा है उसका इसके मतलब पहले जो मैं अपलोड किया था वह एक चैप्टर का चार चार पाँच पाँच वीडियो या किसी किसी का और भी ज़्यादा वीडियो बना हुआ है। तो आपको ढूंढने में भी शायद दिक्कत हो रहा है कि छोटा छोटा वीडियोस को बार बार ढूंढना पड़ता है। तो इसलिए अब मैं जो वीडियो बना रहा हूँ एक ही वीडियो में पूरा का पूरा आपका सारा का सारा पाठ अपलोड हो जा रहा है, ठीक है ना। इसलिए आपको कहीं जाने का आवश्यकता नहीं है, बस एक ही साथ सब पढ़ लीजिए, पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ लीजिए। तो चलिए आइए देखते हैं। यह जो चैप्टर है रहीम का दोहा है। इसके पहले और भी सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, जो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप उस लिंक को जा कर के देख लीजिएगा। उस लिंक पर जा कर के बहुत सारे वीडियो आप वहां से प्राप्त कर लेंगे। और मेरा अगर पिछला वीडियो, अगर संस्कृत का वीडियो है या फिर गद्य का वीडियो है या व्याकरण का वीडियो है, आप जा कर के मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में ढूंढ लीजिएगा। उसका अलग अलग गद्य का अलग प्लेलिस्ट है, काव्य का अलग है, व्याकरण का अलग है, संस्कृत का अलग है, नाइन्थ के लिए वो आप देख लीजिएगा, वहाँ से पढ़ लीजिएगा। और कहेंगे तो और भी मैं पढ़ाऊँगा, हालांकि संस्कृत में मैं अपलोड करूँगा, जो पार्ट कट गया उसको छोड़ करके जो है उसको अपलोड करूँगा, ठीक है ना। आइए, तो यह दोहा है, जो रहीम उत्तम प्रकृति काकर सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग, ठीक है ना।
रहीमदास जी कहते हैं, जो रहीम उत्तम प्रकृति, माने उत्तम प्रकृति का जिस प्रकृति मन होता स्वभाव, कि जिसका स्वभाव उत्तम है, जिस व्यक्ति का स्वभाव कैसा है, उत्तम है, काकर सकत कुसंग, तो कुसंग उसका क्या कर सकता है, माने अगर वो बुरी संगत में भी रहेगा तो बिगड़ नहीं सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि जिसका स्वभाव उत्तम है वह बुरे लोगों के साथ भी वह उत्तम ही बना रहेगा, वह उसका चरित्र कभी भी विचलित नहीं हो सकता है। जिस तरह से चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटे रहत भुजंग, भुजंग मन होता है सर्प, जिस तरह सर्प जो है चंदन के पेड़ में लिपटे रहते हैं, लेकिन विष व्यापत नहीं, लेकिन चंदन उसके यानी कि भुजंग के विष को ग्रहण नहीं करता है। आ रहा समझ में ना? जिस तरह से चंदन के पेड़ में सांप लिपटे रहते हैं, लेकिन चंदन सर्प के विष को ग्रहण नहीं करता है, उसी तरह से अगर सज्जन पुरुष किसी दुर्जन के साथ भी रहें तो दुर्जन के बुराई को ग्रहण नहीं कर सकते हैं। क्लियर? चलिए, इसका काव्यगत संदर्भ मैं इकट्ठे बता दूंगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब बस आप जो है कि मेरे साथ बने रहिए, और अगर आपको मेरी शैली अच्छी लग रही है, मेरा पढ़ाया अच्छा लग रहा है, सब कुछ समझ में आ जा रहा है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपका कंप्लीट कोर्स फ्री में मिल रहा है। और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर कीजिए तथा लाइक भी कीजिए। दूसरा दोहा देखिए, रहीमन प्रीति सराहिए मिलत हो, मिले होत रंगदून, ज्यों जर्दी हरदी तजय तजय सफेदी चून। इसमें मित्रता की बात बताए हैं कि मित्रता कैसी होनी चाहिए। तो रहीमदास जी कहते हैं रहीमन प्रीति सराहिए, रहीमदास जी कहते हैं ऐसे प्रेम की सराहना करनी चाहिए, मिले होत रंगदून, कि जब दो प्रेमी अगर आपस में मिलें, दो मित्र अगर आपस में मिलें, तो उनका प्रेम का रंग क्या हो जाए, दूना हो जाए, माने दोनों एक दूसरे के प्रेम के वशीभूत हो जाएं, एक दूसरे में घुल मिल जाएं, ऐसा प्रेम होना चाहिए और ऐसे ही प्रेम की सराहना करनी चाहिए। उदाहरण देते हैं, ज्यों जर्दी हरदी तजय तजय सफेदी चून। ज्यों माने जिस प्रकार, जर्दी माने पीलापन, हरदी माने हल्दी, जिस तरह से हल्दी अपने पीलापन को त्याग देता है, तजय सफेदी चून, और चूना अपने सफेदी को त्याग देता है। मतलब ये कि चूना और हल्दी की दोस्ती के रूप में वर्णन किए हैं कि अगर चूना और हल्दी को एक साथ मिला दिया जाए तो हल्दी अपने पीलापन को छोड़ करके कुछ सफ़ेद हो जाता है, चूने में मिल जाता है, और चूना अपने सफ़ेदी को छोड़ करके कुछ पीलापन लिए हुए हल्दी में मिल जाता है, मनो दोनों एक दूसरे में घुल मिल जाते हैं। उसी तरह से प्रेम में भी ऐसा होना चाहिए, मित्रता में भी ऐसी होनी चाहिए। अगर दो मित्र आपस में मिलें तो एक दूसरे की मित्रता एक दूसरे में घुल मिल जाए, यही सच्ची प्रीति है और इसी प्रीति की सराहना करनी चाहिए। आ रहा है समझ में ना? चलिए तीसरा देखिए, टूटे सुजन मनाइए जो टूटे सौ बार। टूटे नहीं हो, होना चाहिए, यहाँ रूठे होना चाहिए। रूठे सुजन मनाइए जो रूठे सौ बार, रहीमन फिर फिर पोइए टूटे मुक्ताहार। देखिए टूटे नहीं या रूठे होना चाहिए, रूठे माने रूठना। रूठे सुजन मनाइए, अगर सज्जन व्यक्ति हमसे रूठ जाए, अगर कोई सज्जन व्यक्ति हमसे रूठ जाए तो क्या करना चाहिए? उसे मना लेना चाहिए। जो रूठे सौ बार, अगर सौ बार भी हमसे रूठ जाए, माने बार बार अगर हमसे रूठता रहे तो हमें उसे बार बार मना लेना चाहिए। क्योंकि उदाहरण दिए हैं, रहीमन फिर फिर पोइए, जिस तरह से अगर टूटे मुक्ताहार, यहाँ देखिए अगर मोतियों का हार, मोती की माला अगर टूट जाती है तो रहीमन फिर फिर पोइए, यानी उसको फिर बार बार गूंथ लिया जाता है। मतलब समझ में आ रहा है ना कि अगर मोती का माला हो, अगर टूट गया तो क्या हुआ, गुस्से में उठाकर फेंक दिया जाएगा घूरे पर? नहीं ना, उसको गूंथा जाएगा। एक बार नहीं, अगर कई बार भी टूटे तभी क्या किया जाएगा, उसको बार बार गूंथा जाएगा, ठीक है ना। उसी तरह से कर रहे हैं, उसी तरह से सज्जन व्यक्ति अगर हमसे रूठ जाए, एक बार नहीं सौ बार भी अगर वो रूठता रहे, उसे हमें सौ बार मना लेना चाहिए, क्योंकि सज्जन पुरुष मोती के जैसा वह भी अनमोल होता है। क्योंकि मोती अनमोल इसलिए हम फेंकते नहीं हैं, इसलिए सज्जन व्यक्ति अनमोल होता है, क्योंकि हम उसके पास रहेंगे तो अच्छे अच्छे गुण, अच्छे अच्छे संस्कार ही सीखेंगे। आगे देखिए, रहीमन असुआ नयन ढर जिय दुख प्रकट करे, जारी निकारो गेहते कसन भेद कह दे। देखिए रहीमदास जी कहते हैं रहीमन असुआ नयन ढर, रहीमदास जी कहते हैं अगर हमारे आँखों से, अगर हमारे आँखों से आंसू लुढ़कता है, अगर हमारे आँखों से आंसू ढरकता है, लुढ़कता है, तो जिय दुख प्रकट करे, तो हमारे जीवन होता है हृदय, हमारे हृदय को दुख को प्रकट करता है। जब हृदय दुखी होता तभी आंख से आंसू निकलता है, आप समझते ही हैं। तो कह रहे हैं कि रहीम दास जी कहते हैं कि अगर आंख से आंसू निकलता है तो निश्चित है वह हमारे हृदय के दुख को प्रकट करता है, यानी यह सिद्ध कर देता है कि हम बहुत दुखी हैं। जाहि निकारोगे हेते, जिस तरह से अगर किसी व्यक्ति को घर से निकाल दिया जाए तो कस न भेद कह दे, तो घर का सारा भेद क्यों नहीं कहेगा। जैसे विभीषण को घर से बाहर रावण निकाल दिया, राज्य के बाहर निकाल दिया, तो लंका का सारा भेद बता दिया। उसी तरह से कह रहे हैं कि अगर किसी को घर के बाहर निकाल दिया जाए तो घर का सारा भेद क्यों नहीं बताएगा, अर्थात वह घर का सारा भेद बता देगा।
ठीक है ना। उसी प्रकार से अगर हमारी आंखों से आंसू लुढ़कता है तो हमारे हृदय के दुख को प्रकट कर देता है, मौन रूप में बता देता है कि हम दुखी हैं, हमारा हृदय दुखी है। आगे देखिए, कही रहीम संपत्ति सगे बनत रहत बहुरीति, आ विपत्ति कसौटी जे कसे तेही सांचे मीत। कही रहीम संपत्ति सगे, रहीमदास जी कहते हैं अगर संपत्ति साथ में हो, अगर हम हमारे पास पैसा हो, धन दौलत हो, संपत्ति हो, तो बनत रहत बहुरीति, तो अनेक रीति से अनेक प्रकार से हमारे कार्य क्या होते हैं, सफल हो जाते हैं, बन जाते हैं। अनेक प्रकार से अनेक रीति से हमारे कार्य सिद्ध हो जाते हैं। विपत्ति कसौटी जे कसे, लेकिन विपत्ति रूपी कसौटी पर जो खरा उतरता है ते ही सांचे मीत, वही सच्चा मित्र होता है। रहीमदास जी कहते हैं कि मित्रता वो नहीं कि हमारे पास पैसा है तो मित्र हो गए, मित्रता वो है कि हम विपत्ति के समय में जो हमारा साथ देता है वही हमारा सच्चा मित्र होता है। बात समझ में आ गया ना? तो वही वही बात है यहाँ। आगे देखिए, जाल परे जल जात बही तज मीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तौ न छाड़त छो। अब देखिए यहाँ मछली और पानी की मित्रता की बात बताए हैं, तो मछली की मित्रता को उत्तम बताए हैं और पानी की मित्रता को उत्तम नहीं बताए हैं, वह स्वार्थी मित्रता की बात बताए हैं। कह रहे हैं देखिए, जाल परे जल जात बही, जब जाल पड़ता है, जब नदी में जाल पड़ता है तो जल जात बही, तो जल जो है जाल के बाहर बह जाता है। जब जाल नदी में पड़ता है या जब जाल पानी में पड़ता है तो जाल से बाहर जल क्या होता है, बह जाता है, निकल जाता है। तज मीनन को मोह, मीन मन होता मछली, मछली के मोह को, मछली के प्रेम को छोड़ करके, मछली के प्रेम को त्याग करके जाल के बाहर वह जल निकल जाता, मतलब जाल के बाहर पानी निकल जाता है। लेकिन रहीमन मछली नीर को, लेकिन रहीमदास जी कहते हैं मछली जो है, जो मछली है वह नीर को माने पानी के छोह माने होता है प्रेम, छोह माने क्या होता है प्रेम, पानी के प्रेम को न छोड़त माने नहीं छोड़ सकती है, नहीं छोड़ती है, माने वह पानी में जाने के लिए तड़पती रहती है। लेकिन पानी क्या होता है, जैसे संकट की घड़ी आती है वह मछली की मित्रता को छोड़ करके वह बाहर निकल जाता है, अलग हो जाता है। इसलिए हमें हमेशा मछली जैसी मित्रता रखनी चाहिए, जल जैसी नहीं।
प्यारे छात्र छात्राओं, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो और हमारा पढ़ाई समझ में आ रहा हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, ठीक है ना। आगे देखिए, दीन सबन को लखत है दीन ही लखे न कोय, जो रहीम दीन ही लखे दीन बंधु सम होए। रहीमदास जी कहते हैं दीन मन होता है गरीब या लाचार, गरीब या लाचार, मानो गरीब या लाचार हर किसी को देखता है, माने हर किसी से सहायता के लिए प्रार्थना करता है, सहायता की आशा रखता है। गरीब जो है हर किसी से सहायता की आशा रखता है, लेकिन दीन ही लखे न कोई, लेकिन उन गरीबों को, उन लाचार व्यक्तियों को कोई नहीं देखता है, अर्थात कोई उनकी सहायता नहीं करता है। हर लाचार व्यक्ति, हर गरीब व्यक्ति सबसे एक आशा की उम्मीद, माने एक जो एक सहायता की उम्मीद रखता है, लेकिन कोई भी उन गरीबों की सहायता नहीं करता है। रहीमदास जी आगे कहते हैं, जो रहीम दीन ही लखे दीन बंधु सम होए, लेकिन जो उन दीनों को, उन गरीबों को देखता है, अर्थात जो उनकी सहायता करता है, दीन बंधु सम होए, वह दीन बंधु अर्थात भगवान के समान हो जाता है। दीन बंधु अर्थात भगवान ईश्वर, वह दीन बंधु के समान हो जाता है। फिर से देख लीजिएगा, रहीमदास जी कहते हैं कि गरीब व्यक्ति हर किसी से सहायता की उम्मीद रखता है, सहायता की प्रार्थना करता है, लेकिन कोई भी उन गरीबों की सहायता नहीं करता है। इसलिए रहीमदास जी कहते हैं कि जो व्यक्ति गरीबों की सहायता करता है, दीनों की सहायता करता है, वह दीन बंधु अर्थात ईश्वर के समान हो जाता है। आगे देखिए, प्रीतम छवि नयनन बसी, पर छवि कहाँ समाए, भरी सराय रहीम लख पथिक आप फिर जाए। प्रीतम छवि नयनन बसी, रहीमदास जी कहते हैं जब मेरे अपने प्रियतम अर्थात भगवान की, जब अपनी, जब मेरे ईश्वर की छवि मेरी आंखों में बस जाती है, जब ईश्वर की छवि, प्रीतम मन ईश्वर, जब ईश्वर की छवि हमारी आंखों में बस जाती है तो पर छवि कहाँ समाए, पर छवि मन दूसरे की छवि, दूसरे का सौंदर्य उन आंखों में कहाँ समा सकता है। जब मेरी आंखों में ईश्वर की छवि बस जाती है, ईश्वर का सौंदर्य बस जाता है, तो हमारी आंखों में और किसी का सौंदर्य कहाँ समा सकता है, यानी और किसी का सौंदर्य उसी प्रकार से नहीं समा सकता है जैसे भरी सराय रहीम लखी, रहीमदास जी कहते हैं जैसे अगर कोई सराय भरी हो, सराय माने धर्मशाला, अगर कोई धर्मशाला भरा हुआ हो तो पथिक आप फिर जाए, तो पथिक यानी राही जो है वह स्वयं वापस लौट जाता है, क्योंकि धर्मशाला में जब जगह नहीं रहेगा तो कहाँ ठहरेगा। इसलिए पथिक यानी राही जो है स्वयं लौट जाता है। उसी प्रकार से जब ईश्वर की छवि आंखों में बस जाती है तो दूसरे किसी की छवि आती नहीं है, वह आकर के लौट जाती है। आगे देखिए, रहीमन धागा प्रेम का मत तोरे चटकाई, आ टूटे तो फिर ना जुरे जुरे गांठ पर जाए। रहीमदास जी कहते हैं कि प्रेम रूपी धागा बहुत नाजुक होता है, बहुत कोमल होता है। प्रेम रूपी धागा माने प्रेम बहुत कोमल होता है, बहुत नाजुक होता है, इसलिए मत तोरे चटकाई, इसलिए इसको चटका के साथ माने एक ही झटके के साथ मत तोड़ो। प्रेम रूपी धागे को एक ही झटके के साथ मत तोड़ो, क्योंकि प्रेम का धागा बहुत कोमल होता है। आगे कहते हैं टूटे से फिर ना जुड़े, अगर वह प्रेम का धागा टूट गया, प्रेम रूपी धागा टूट गया तो फिर वो जुट नहीं सकता है। अगर कहीं जुटता भी है, जुड़े, गांठ पड़ जाए तो उसमें क्या हो जाएगा, गांठ पड़ जाएगा। इसमें भाव छिपा है कि अगर मित्रता हो गई है तो एक ही झटके में, यानी किसी क्रोध के कारण, किसी गुस्से के कारण या फिर किसी भी मतलब गलतफहमी के कारण उस दोस्ती को नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि जब गलतफहमी दूर होती है तो हम फिर दोस्त तो बनते हैं, लेकिन फिर भी मन में एक दरार सा रहता है कि एक बार हम लोग अपनी दोस्ती को तोड़े हैं, यानी गांठ बना रहता है। क्लियर है? आगे देखिए दसवां, वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। कदली सीप भुजंग मुख स्वाति एक गुण तीन, जैसी संगति बैठिए तय सोई फल दीन। रहीमदास जी कहते हैं स्वाति का बूंद एक ही होता है, लेकिन जैसी संगति में पड़ता है वैसा वैसा उसका प्रभाव होता है। कैसे देखिए, कदली सीप भुजंग मुख, कदली माने होता है केला, सीप माने सीप, भुजंग माने होता है सर्प, स्वाति, स्वाति एक नक्षत्र का नाम है, जानते हैं। एक गुण तीन माने बूंद एक ही लेकिन उसके गुण तीन है। देखिए रहीमदास जी कहते हैं कि स्वाति का बूंद एक ही होता है लेकिन उसके तीन अलग अलग गुण होते हैं, क्योंकि जब वह कदली में गिरेगा तो क्या बनेगा, कपूर। कदली माने क्या होता है, केला।
कप कदली में गिरेगा तो क्या बनेगा? कपूर। सीप में गिरेगा तो क्या बनेगा? मोती। ठीक है। और भुजंग मुख माने सांप के मुख में क्या बनेगा? विष। ठीक है ना। अब देखिए, स्वाति का बूंद एक ही है, लेकिन तीन अलग अलग जगह पड़ने के कारण और उसके स्वभाव के कारण वह तीन अलग अलग रूप उसका होता है। इसीलिए कहते हैं कि जैसी संगति बैठिए, मन हम जैसी संगति में बैठते हैं तै सोई फल दीन, हमको वैसा ही फल प्राप्त होता है। क्लियर हो गया ना। रहीमदास जी कहते हैं कि स्वाति का बूंद एक ही है, लेकिन अलग अलग जगह पड़ने के कारण उसके अलग अलग तीन गुण होते हैं। क्योंकि जब वह कदले में पड़ता है, केले में पड़ता है तो कपूर बन जाता है, सीप में पड़ता है मोती बन जाता है, और सांप के मुख में पड़ता है तो विष बन जाता है। इसलिए हम जैसी संगत में बैठते हैं वैसा ही फल हमें प्राप्त होता है। कहने का तात्पर्य हमें हमेशा अच्छी संगत में बैठना चाहिए। आगे देखिए, तरवर फल नहीं खात है, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित संपत सचे सुजान। तरवर फल नहीं खात है माने पेड़ जो है अपने फल को नहीं खाते हैं। सरवर पिए ही न पान, तालाब अपनी पानी को स्वयं नहीं पीते हैं। कही रहीम पर काज हित, रहीमदास जी कहते हैं पर काज हित माने दूसरों के कार्य के लिए, दूसरों के हित के लिए संपत्ति सजई सुजान, सज्जन लोग, भले लोग संपत्ति को संचित करते हैं माने धन एकत्र करते हैं। ठीक है ना। फिर से देख लीजिए, रहीमदास जी कहते हैं कि जिस प्रकार से पेड़ अपने फल को नहीं खाता है, तालाब अपने जल को नहीं पीता है, उसी तरह से जो सज्जन लोग होते हैं अपनी संपत्ति को दूसरों के हित के लिए संचित करते हैं, इकट्ठा करते हैं। बारहवां देखिए, रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजिए डार, जहाँ काम आवे सोई कहा करे तरवार। रहीमन देखी बड़ेन को, रहीमदास जी कहते हैं कि देख बड़ेन को, बड़े लोगों को देख देख करके लघु न दीजिए डार, छोटे लोगों को त्याग नहीं देना चाहिए, छोटे लोगों का परित्याग नहीं करना चाहिए। रहीमदास जी कहते हैं कि बड़े लोगों को देख करके छोटे लोगों का परित्याग नहीं करना चाहिए। जहाँ काम आवे सुई कहा करे तलवार, जहाँ सुई का काम होता है वहाँ तलवार क्या कर सकता है। माने सुई का काम अपने जगह पर महत्वपूर्ण है और तलवार का काम अपने जगह पर महत्वपूर्ण है, इसलिए बड़ा अपने जगह पर महत्वपूर्ण है, छोटा अपने जगह पर महत्वपूर्ण है। इसलिए बड़े आदमी का साथ मिल जाने के बाद छोटे आदमी का त्याग नहीं कर देना चाहिए। इसका मतलब यह हुआ। आगे देखिए, यो रहीम सुख होत है बढ़त देख निज गोत, ज्यो बड़री अखिया निरख आखिन को सुख होत। रहीमदास जी कहते हैं कि यो रहीम सुख होता है, रहीमदास जी कहते हैं हमें उसी प्रकार से सुख होता है बढ़त देख निज गोत, अपने गोत माने गोत्र माने होता है वंश, अपने वंश की वृद्धि होने से, अपने वंश की वृद्धि होने से हमें उसी प्रकार से सुख मिलता है जिस प्रकार ज्यों बड़री अखिया निरख, जिस ली जिस तरह से बड़ी बड़ी आंखों को देख करके आखिन को सुख होत, आंखों को सुख प्राप्त होता है, क्योंकि बड़ी आंखें आकर्षक होती हैं, सुंदर लगती हैं, चेहरे के सौंदर्य को बढ़ा देती हैं। तो वही बात बता रहे हैं, जिस तरह से बड़ी आंखों को निरख माने होता है देखना, जिस तरह बड़ी आंखों को देख करके आंखों को सुख प्राप्त होता है, उसी प्रकार से अगर अपना वंश वृद्धि होता है, वंश की बढ़ोतरी होती है, तो उसी प्रकार से सुख की अनुभूति होती है। आगे देखिए, रहीमन ओछे नरनते तजो बैर और प्रीत, काटे चाटे स्वान के दुहू भांति विपरीत। रहीमदास जी कहते हैं ओछे नरन माने नीच आदमी, नर माने आदमी, ओछा माने नीच, नीच आदमी से तजो त्याग दो, बैर और प्रीत, बैर और प्रेम माने दुश्मनी और दोस्ती दोनों नहीं करना चाहिए। कह रहे हैं रहीमदास जी कि ओछे नरनते माने ओछे व्यक्ति से, नीच व्यक्ति से कभी भी दोस्ती और दुश्मनी दोनों नहीं करना चाहिए, माने वैर और प्रीति दोनों नहीं करना चाहिए। तजो बैर प्रीत, बैर और प्रीति दोनों त्याग देना चाहिए। काटे चाटे स्वान के दोनों भात विपरीत। उदाहरण देते हैं, जिस तरह से स्वान मन होता है कुत्ता, क्या होता है कुत्ता, जिस तरह से कुत्ता के काटने से या चाटने से दुहु भांति विपरीत, दोनों तरह से हमारे लिए विपरीत माने हानिकारक है। कहने का तात्पर्य कि अगर कुत्ता क्रोध से काटेगा तब भी नुकसानदायक होगा, माने हम बीमार पड़ सकते हैं, रेबीज नामक बीमारी होती है, आप जानते हैं कुत्ता काटने से। और अगर प्यार से चाटेगा तो आप जानते हो कि उसके लार में रेबीज के वायरस होते हैं जो हमें हमारे शरीर में आकर के हमें बीमार करते हैं, ठीक है ना। तो कह रहे हैं कि अगर कुत्ता प्यार से काटेगा तब भी हानिकारक है, और अगर क्रोध से काटेगा तब भी हानिकारक है। तो इसलिए जिस तरह से कुत्ते से बैर प्रीत नहीं करनी चाहिए, उसी तरह से ओछे व्यक्ति से बैर और प्रीत दोनों नहीं करना चाहिए, ठीक है बेटा। तो इस तरह से आप लोगों का ये पूरा पाठ कंप्लीट होता है। और चलिए आइए हम आप लोगों का काव्यगत सौंदर्य करवा देते हैं।
एक ही बार में हो जाता है। भाषा आपका हो जाएगा ब्रज, ठीक। आपका जो रस है, रस तो शांत रस है, क्योंकि भक्ति और नीति के जो दोहे होते हैं उसमें शांत रस ही होता है। और जहाँ भक्ति की बात है, जैसे वहाँ जो दिया है कि अगर हम किसी धर्मशाला में जाते हैं तो जिस तरह से भरे सराय रहीम लख पथिका फिर जाए, इसमें आप जो है कि लिख सकते हैं भक्ति रस, क्योंकि जो भक्ति का पद है आप उसे भक्ति रस लिख सकते हैं। अन्य जो पद है सब में जो है कि आप शांत लिखेंगे। क्लियर? अच्छा, छंद की जहाँ तक बात है, छंद क्या है? दोहा छंद है, दोहा, ठीक। अलंकार की जहाँ तक बात है, अलग अलग जगह अलग अलग अलंकार आपको मिलेगा। कहीं कहीं आपको अनुप्रास मिलेगा, कहीं आपको रूपक मिलेगा, कहीं आपको उपमा मिलेगा, कहीं आपको उत्प्रेक्षा मिलेगा। तो कई अलंकार इसमें है, ठीक है ना, आप उसको देख लीजिएगा। जहाँ मनु मानो जनु जानो ज्यों त्यों ऐसा कुछ है तो वहाँ उत्प्रेक्षा कर लेंगे। जहाँ सा सम सरिस ऐसा शब्द है उपमा उपमा कर लेंगे। जहाँ वर्णों की आवृत्ति बार बार हो अनुप्रास कर लेंगे। और जहाँ सा सम सरिस जैसा शब्द न हो, उपमेय उपमान का रूप दे दिया गया हो, तो इस तरह से जो है कि यहाँ रूपक कर लेंगे, ठीक है ना। आगे देखिए, इसके बाद आता है गुण। अगर गुण की हम बात करते हैं, गुण, तो इसमें प्रसाद गुण है। कौन सा गुण है? प्रसाद गुण। शैली की बात है, शैली तो मुक्तक शैली है। कौन सी शैली है? मुक्तक शैली। और शब्द शक्ति की बात है, शब्द शक्ति तो आप इसमें लिख देंगे अभिधा, अभिधा, अभिधा शब्द शक्ति है। तो इस तरह से आपका ये पूरा का पूरा कोर्स पाठ कंप्लीट होता है। और अगर आप यहाँ से पूरा का पूरा कोर्स प्राप्त करना चाहते हैं, वो भी फ्री में, अगर किसी चीज़ का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से, तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ से जो पीडीएफ आप कहेंगे उसका पीडीएफ बनाकर मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना। मेरे साथ बने रहिए और आपका बहुत शानदार तैयारी, बहुत अच्छे ढंग से तैयारी हो जाएगा। आ, बहुत अच्छा मार्क्स आप उठा सकते हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।